पंडित जी, अभी जो है हम बात कर रहे थे अशोक चव्हाण को लेकर, आपने कुछ चीज़ें उनके बारे में कही, लेकिन अशोक चव्हाण जी जो है वो जब मुख्यमंत्री के गद्दी पर बैठे थे, ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है पंडित जी, इसका जवाब तो आपको बहुत ईमानदारी से देना होगा। आप तो अक्सर देते हैं और उसी कारण आप पहचाने भी जाते हो पूरे देश भर में और अपनी क्षेत्र में। जब मुख्यमंत्री बने थे अशोक चव्हाण, तब उनको उस कुर्सी तक लेकर जाने वाले लेकर जाने वाले कुछ लोगों को भूल गए थे और उनको मदद करने वाले कुछ लोगों को भूले थे, उनको विलासराव के हमले से बचाने वाले कुछ लोगों को भूले थे। तो ये जो उनकी भूल थी ये उस कुंडली कुंडली में लिखी हुई थी या ये उनका स्वभाव था? हालांकि जब मैं उनको जितना जानता हूं उनका स्वभाव वैसे है तो नहीं, लेकिन वो क्यों बदला?
देखिए, ऐसा है, जब बुध है ना, बुध बुद्धि और वाणी का प्रतीक है।
जी,
सूर्य जो है वो अभिमान का और आपके लीडरशिप का प्रतीक है। सूर्य और बुध बुद्धादित्य योग बनाते हैं। बुध और गुरु, जब भी गुरु के साथ में बुध बैठा होता है तो डेफिनेटली आपकी बुद्धि के ऊपर पर्दा पड़ जाता है।
जी,
आप अपने अभिमान में, अपने आ, मस्ती में जीने, बिल्कुल, और आपको अपने मित्र और अपने पराये में कोई फर्क नजर नहीं आता।
मस्ती में जीने जीने की कोशिश करते,
फिर जब प्रहार कुंडली के ग्रहों का हो जाता है तो तब आप तब आप कुछ कर नहीं पाते, क्योंकि बुध गुरु के साथ बैठा हुआ वहां विष योग बनाता है। इसलिए मित्रों को, बड़ों को, ज्येष्ठ नेताओं को कभी भी आप आगे जब भी आप सत्ता में आए ना नकारें, क्योंकि इस वक्त तब तो मैं यही कहूंगा, पछतावे होत क्या जब चिड़ियां चुग गई खेत। तो जो अब माहौल बना हुआ है आपकी कुंडली में, उसको चौ 2014 अप्रैल के बाद सजाने के लिए पाठ, पूजा, ब्राह्मण को मिलाना, बात करना और अपना मार्गदर्शन देना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस वक्त तो वातावरण बहुत नहीं है।
उनके पक्ष में नहीं है।